Hello everyone, welcome to TheGeoecologist GS. मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और आप देख रहे हैं हमारा एनसीईआरटी सीरीज जिसमें हम class 12 geography का fundamentals of human geography से इस वीडियो में चैप्टर नंबर 4 करने वाले हैं, जो कि है primary activities के बारे में। तो इस वीडियो में हम वर्ल्ड ओवर primary activities के बारे में जानेंगे, वेरियस टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिए क्योंकि ये बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करिए, हमारे वीडियोज़ को शेयर ज़रूर करिए और इससे पहले की वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगा, तो वहां जाके आप ज़रूर देखिए। और आप अगर रेगुलर हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ हमें सपोर्ट भी करिए, हमारे चैनल को ज्वाइन ज़रूर करिए। तो आइए सीखते हैं primary activities के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है chapter number 4 fundamentals of human geography से और टाइटल है हमारा primary activities. तो जो ये शब्द है प्राइमरी यानी सबसे पहला, राइट, तो प्रथम चीज जो होती है वो क्या है in terms of economic activity, जिसको हम प्राइमरी एक्टिविटी बोलते हैं। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी हम किस लिए करते हैं? हम अपने जीवन यापन के लिए, लाइवलीहुड जनरेशन के लिए, इनकम जनरेशन के लिए करते हैं। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज को अगर आप देखेंगे इसमें primary, secondary, tertiary, quaternary, quinary ऐसे डिवाइड किया गया है। तो ये चैप्टर primary activities के बारे में है। अब प्राइमरी है मतलब सबसे पहले देखेंगे कि ये वो एक्टिविटीज है जो नेचर डिपेंडेंट है, इन्वायरमेंट डिपेंडेंट है, यानी ये वो एक्टिविटीज है जहां पे ह्यूमन बीइंग्स डायरेक्टली एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंड करके, नेचर के ऊपर डिपेंड करके रिसोर्सेज को यूज करता है अपने एक्टिविटी के थ्रू। तो यहां देखेंगे refers to utilization of earth's resources such as land, water, vegetation, building material, minerals, और ये सब यूज करके वो अपना लाइवलीहुड यूज करके बनाता है। अब देखिए यहाँ पे हंटिंग है, गैदरिंग है, पेस्टोरल एक्टिविटी है, फिशिंग है, फॉरेस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, माइनिंग एंड क्वेरिंग है, ये सारे नेचुरल रिसोर्स के ऊपर आधारित है, इसीलिए ये सारे एक्टिविटीज primary activities के अंदर आते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए कि लिखा गया है, do you know people engaged in primary activities are called red collar workers. ठीक है, तो रेड कॉलर वर्कर्स सुनेंगे तो ध्यान रहे primary activities वाले। अब आते हैं हंटिंग एंड गैदरिंग से यहाँ शुरू किया गया है कि सबसे पहला कैटेगरी क्या है, हंटिंग एंड गैदरिंग। अगर आप हिस्ट्री को पढ़ेंगे तो देखेंगे सबसे पहले लोग हंटर्स एंड गैदरर्स हुए, नोमैड्स हुए, और तब धीरे-धीरे एग्रीकल्चर का विकास हुआ, लोग सेटल हुए। तो अर्लीस्ट ह्यूमन बींग्स जो है वो डिपेंड करते थे अपने आसपास के एनवायरनमेंट पे, जहां होते थे वहीं पे सबसिस्ट करते थे, उसी पे डिपेंड करते थे। तो यहाँ देखिए दो चीजें हैं, एनिमल्स के ऊपर डिपेंड करते थे जो हंट करते थे, और एडिबल प्लांट्स जो खाया जाने वाला प्लांट्स है उनको गैदर करके फॉरेस्ट से लेके आते थे। इन दो चीजों पे डिपेंड करते थे पहले हंटिंग और गैदरिंग वाले। तो ये प्रिमिटिव सोसाइटीज में आपको कॉमनली दिखेगा कि वाइल्ड एनिमल्स का हंटिंग और इसके ऊपर सर्वाइवल, और जब फायर डिस्कवर हुआ तो उसको कुक करके लोग खाने लगे। तो ये सारी चीजें हैं। कोस्टल एरियाज में जो लोग हुए वो फिशिंग के ऊपर डिपेंडेंट हुए।
ऐसे ही बहुत सारी स्पीसीज को लोगों ने डिस्कवर किया विथ टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस, और ग्रेजुअली क्या हुआ, जब बहुत ज्यादा ये हंटिंग और ये सारी चीजें बढ़ गई तो आप देखेंगे क्या एनिमल एक्सटिंक्ट होने लग गए, ह्यूमन बीइंग पॉपुलेशन बढ़ा तो एनिमल का एक्सटिंक्शन हमारी वजह से शुरू हो गया, और या तो वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ गए। आप देखेंगे International Union for Conservation of Nature IUCN ने इसको बनाया है, एक रेड लिस्ट बनाया है जिसमें आप देखेंगे ये कैटेगरीज मेंशन्ड है। तो गैदरिंग एंड हंटिंग वाली जो सोसाइटी है ये सबसे पुरानी इकोनॉमी है, सबसे पहली प्राइमरी इकोनॉमी है, राइट, ये याद रहे। और गैदरिंग जो है ये प्रैक्टिस किया जाता है खास करके ऐसे क्लाइमेट में जो बहुत हार्श आपको दिखेगा, राइट। इसमें प्रिमिटिव सोसाइटीज देखेंगे वो बहुत प्लांट्स और एनिमल के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए, शेल्टर के लिए, क्लोथिंग के लिए। और ये एक्टिविटी जो है उसको small amount of capital investment या नहीं के बराबर चाहिए, इसमें लो लेवल्स ऑफ टेक्नोलॉजी चाहिए, तो बहुत कम आपको रिसोर्स इस्तेमाल करके ये एक्टिविटीज लोग करते हैं, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें ज्यादातर आप देखेंगे सरप्लस बहुत कम होता है, यानी अपने खाने के लिए हो जाए उतना ही काफी होता है ऐसे एक्टिविटीज के अंदर, राइट। अब यहाँ पे देखिए गैदरिंग की बात अलग से की गई है कि गैदर क्या करते हैं। तो देखिए यहाँ है पहला चीज, कहाँ कहाँ होता है ये practice, high latitude zones. Latitude high, altitude नहीं, हाइट की बात नहीं हो रही है, लैटिट्यूड हाई मतलब जैसे आप इक्वेटर से पोल की तरफ ज्यादा जाएंगे टेम्परेट बेल्ट में, यानी नदर्न कनाडा में, यूरेशिया में, सदर्न चिली में, और लोअर लैटिट्यूड जोन्स जैसे अमेज़न बेसिन है। तो ये दोनों एक्सट्रीम्स में आपको देखने को मिलेगा, tropical Africa, northern fringe of Australia, South East Asia. और मैप में यहाँ पे दिया गया है, ये जो मैप दिया गया है ये देखिए यहाँ पे है सबसिस्टेंस गैदरिंग कहाँ प्रैक्टिस्ड है। तो इन चीजों को अगर आप मैप के साथ समझेंगे तो बेटर होगा। आप देखिए ये सब पोलर बेल्ट जो है आर्कटिक के आसपास वाला एरिया ये है, और एक सीधा सीधा जो इक्वेटर वाला जोन है वो आप देख लीजिए यहाँ पे, राइट। तो इक्वेटोरियल और ये, तो ये दोनों ही एक्सट्रीम हो गया, एक जगह बहुत हाई टेम्परेचर्स और रेनफॉल और एक जगह बहुत लो टेम्परेचर्स एंड स्नोफॉल। बीच के एरियाज में नहीं है ये चीज। ये चीज आप देखिए इंपॉर्टेंट पैटर्न है, ये बताया भी गया है। अब यहाँ पे क्या है कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि ग्रेजुअली जो है गैदरिंग अब कमर्शियल होने लग गया है। लोग क्या गैदर करते हैं, अलग अलग प्लांट्स के लीव्स, बार्क्स, मेडिसिनल प्लांट्स के, और उसको मार्केट में बेचते हैं गैदर करके, राइट। एग्जाम्पल दिया गया है बहुत इंटरेस्टिंग, क्विनाइन का एग्जाम्पल है यहाँ पे, टैनिन एक्सट्रैक्ट का एग्जाम्पल है यहाँ पे, और कॉक का एग्जाम्पल है, राइट। और ये जो लीव सप्लाई मटेरियल है बेवरेजेस के लिए इस्तेमाल होता है, ड्रग्स के लिए, कॉस्मेटिक्स के लिए, फाइबर्स के लिए, थैच एंड फैब्रिक्स के लिए, nuts of food, oils and tree trunk yield, rubber, balata, gums, resin, ये सारा का सारा आप देखेंगे इंडस्ट्री में कमर्शियली यूज हो रहा है, राइट। और यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल दिया गया है चिकल का, राइट। हम लोग जो देखते हैं चिकल वाली ट्री कौन सी है हमारे यहाँ, जिसको हम चीकू बोलते हैं, तो ये जपोटा है या सपोटा बोलते हैं। इसका भी आप देखेंगे इसको, इससे गम, च्युइंगम बनाया जाता है बहुत कॉमनली। और गैदरिंग का आपने मैप तो देखा ही ग्लोबल लेवल पे कैसा है। तो बहुत बार इसमें अब क्या हो रहा है कि सिंथेटिक प्रोडक्ट्स जो मार्केट में आ रहा है तो वो इसके ऊपर दबाव डाल रहा है। अब गैदरिंग धीरे धीरे खत्म होने को आया, राइट।
अगला जो कैटेगरी है वो है पेस्टोरलिज्म का। तो पेस्टोरलिज्म का पूरा हिस्ट्री है एनिमल रियरिंग के साथ, आप देखेंगे, राइट। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल जो है वो शुरुआती दौर से लोगों ने शुरू किया। अब people living in different climatic conditions domesticate different animals, माने जो एनिमल वहां पे लोकली पाया जाता है उसी का इस्तेमाल होगा। तो इसमें ज्योग्राफिकल फैक्टर्स का बहुत इंपॉर्टेंस है और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट का, कि कैसा वहां पे इस्तेमाल होगा। अब इसमें देखिए क्या क्या है। तो पहला है नोमैडिक हर्डिंग पेस्टोरलिज्म के अंदर। तो नोमैडिक वर्ड जैसे आया मतलब लोग मूव कर रहे हैं, एक जगह पे स्थिर नहीं है, नोमैड्स हैं, और ये प्राइमरी सबसिस्टेंस एक्टिविटी है। तो नोमैडिक हर्डिंग में क्या करते हैं लोग, food, clothing, shelter, tools and transport, यही इनका मेन चीज है जिसके ऊपर ये रिलाई करते हैं। एक जगह से दूसरे जगह मूव करते हैं, लिखा गया है, राइट। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये पैस्चर लैंड ढूंढते हैं कि चारा कहाँ मिलेगा, कहाँ पे हम अपने भेड़ बकरियों को चरा सकते हैं। तो ये कम्युनिटी जो है वो आइडेंटिफाई करता है और वहां पे फिर मूव करता है। अब पेस्टोरल नोमैडिज्म आपको अगर देखने को मिलेगा तो आपको यहाँ पे नीचे मैप भी दिया गया है, पहले आप वो देखिए, ये मैप देखिए, एरियाज ऑफ नोमैडिक हर्डिंग कैसा है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये पूरा जो सहारन अफ्रीका है, इजिप्ट है, मिडिल ईस्टर्न कंट्री है, और हिमालय के उस तरफ जो एरिया है तिब्बतन प्लेटू से मंगोलिया तक, ये पूरा एरिया है। ऊपर नॉर्थ में साइबेरिया और आर्कटिक वाला रीजन है, और कुछ आपको थोड़ा सा इधर आपको हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो है सोमालिया और अदर्स में दिखता है, थोड़ा आपको इधर बोत्सवाना के आसपास, नमीबिया के आसपास दिखता है ये चीज। तो ये बहुत कॉमन एरिया आप मैप में मार्क करेंगे तो ज्यादा अच्छा है। यहाँ पे लिखा भी गया है, तो देखिए लिखा हुआ है यही बात यहाँ पे। तो इसमें क्या है, यहाँ पे आपको शीप, गोट, कैमल ये रियर किया जाता है। कोल्ड एरिया में आपको कौन से जानवर मिलते हैं, तो याक, लामाज, राइट, ये रेनडियर, ये सब जो है कोल्डर एरियाज के हैं, तो वहां पे आपको मिलेंगे, राइट। अब पेस्टोरलिज्म आप देखेंगे, पेस्टोरल नोमैडिज्म अटलांटिक शोर है यहाँ पे, मंगोलिया, सेंट्रल चाइना, जो हमने मैप पे देखा वही बात यहाँ है, और कुछ मेडागास्कर और वगैरह में भी आपको देखने को मिलता है। अब इसी का एक और शब्द यहाँ दिया गया है, ट्रांस ह्यूमंस। ट्रांस ह्यूमंस का मतलब लोग क्रॉस करते हैं एक वैली से दूसरे वैली, माउंटेन्स में जब बर्फ पिघल जाता है तो क्या करते हैं, प्लेन एरिया से लोग माउंटेन्स के वैलीज में एंटर करते हैं, नए पैस्चर उगते हैं। बर्फ पिघलने के बाद क्या होता है, नई घास उगती है, उसको चारा के लिए इस्तेमाल करने के लिए ये सब माइग्रेट करते हैं। तो ये सीजनल माइग्रेशन है, इंडिया में बहुत फेमस है। तो आप देखेंगे कुछ कम्युनिटीज हैं जो हमारे बहुत एंशिएंट इंपॉर्टेंट कम्युनिटीज हैं हमारे, राइट, गुजर्स, बकरवाल्स, गद्दीज, भोटियाज। तो ये जो है आपको देखेंगे प्रैक्टिस करते हैं इन सबको, इनको नोमैडिक हर्डर्स बोलते हैं। इसमें एक पैटर्न ऑब्जर्व किया गया है कि साउथ टू नॉर्थ ये जाते हैं समर्स में, राइट। तो साउथ है मतलब साउथ में ज्यादा गर्मी होती है समर्स में, अगर आप देखें हम ट्रॉपिकल कंट्री हैं तो, तो नॉर्थवर्ड जाएंगे, टुवर्ड्स हिमालय ऊपर की तरफ जाएंगे, और जब विंटर होता है तो नॉर्थ से वापस उतर के नीचे साउथ की तरफ आ जाते हैं, राइट। तो ये कॉमन इनका पैटर्न है। और पेस्टोरल नोमैड्स धीरे धीरे घट रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है उसका political instability, imposition of boundaries, कुछ नए सेटलमेंट्स क्रिएट हो रहे हैं और बहुत सारी इंस्टेबिलिटी है, क्राइम्स बढ़ गए हैं, तो ये सब चीजें हैं।
अब आता है कमर्शियल लाइव स्टॉक। अब देखिए ये कमर्शियल है, यानी यहाँ पे कॉमर्स इन्वॉल्व है, तो यानी कैपिटल इंटेंसिव हो जाएगा, पैसे लगा रहे हैं लोग इसमें, ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर है इसका, राइट। तो ये वेस्टर्न कंट्रीज में आपको परमानेंट रैंच बना के जो किया जाता है वो आपको दिखेगा। इसमें फेंसिंग होगी, ग्रेजिंग के लिए एक लैंड होगा जिसको पार्सल कहते हैं। तो यहाँ दिया गया है एक पार्सल में जब ग्रेजिंग हो जाता है तो एनिमल्स को दूसरे पार्सल में शिफ्ट कर देते हैं, राइट। तो ऐसे किया जाता है इसको, और बहुत साइंटिफिक बेसिस से किया जाता है। तो पूरा रिसर्च करके पैसा खर्च करके किया जाता है। तो ऑब्वियसली जहां पे थोड़ी सी अमीरी है, राइट, जहां पे लोगों के हाथ में पैसा है, ये वहीं होगा वेस्टर्न कंट्रीज में। तो sheep, cattle, goat, horses, you know, meat के लिए, वुल के लिए, हाइड, स्किन, सब के लिए किया जाता है वर्ल्ड मार्केट में, राइट। तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा कमर्शियल लाइव स्टॉक रियरिंग। तो इसमें जेनेटिक इंप्रूवमेंट और डिजीज कंट्रोल पे भी ध्यान दिया गया है। तो आप देखिए कहाँ है commonly, New Zealand, Australia, Argentina, Uruguay, USA, इन कंट्रीज में बहुत कॉमनली आपको ये देखने को मिलेगा। अब आइए एग्रीकल्चर पे। तो पेस्टोरलिज्म से हम अब अगले आ रहे हैं एग्रीकल्चर पे, और एग्रीकल्चर में देखेंगे बहुत सारे टाइप्स हैं, करीब करीब आप देखेंगे थर्टीन टाइप्स हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि ये थर्टीन टाइप्स आया कहाँ से, ये क्यों दिया गया है एनसीईआरटी में? तो एक अमेरिकन स्कॉलर हुए जिन्होंने 1936 में वर्ल्ड एग्रीकल्चर क्लासिफिकेशन दिया, इनका नाम था डरवेंट विटलसी, ठीक है। तो विटलसी जो है, आपको यहाँ एनसीईआरटी में इनका नाम दिया तो नहीं गया है, लेकिन पढ़ाया वही जा रहा है एनसीईआरटी में जो इन्होंने दिया था क्लासिफिकेशन, थर्टीन क्लासेस। तो डरवेंट विटलसी का नाम आप याद रखेंगे, अमेरिकन ज्योग्राफर है, 1936 में इन्होंने वर्ल्ड एग्रीकल्चर क्लासिफिकेशन दिया, और इन्होंने और भी सारे काम किए बहुत सारे, बट वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे। तो आप देखिए एग्रीकल्चर में इन्होंने बहुत सारा टाइप्स की बात की, तो उसी टाइप को यहाँ एनसीईआरटी में एक एक करके दिया गया है कि मेथड्स ऑफ फार्मिंग के आधार पे, क्रॉप्स उगाने के आधार पे, लाइव स्टॉक कैसा है उसके आधार पे ये कॉम्बिनेशन बनाया जाता है, राइट। तो कॉम्बिनेशन के आधार पे आप देखिए पहला क्या है, सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर। तो सबसे पहले ध्यान रहे, सबसिस्टेंस का मतलब है आप अपने ही कंजम्पशन के लिए, सेल्फ कंजम्पशन के लिए अपनी सारी जमीन को इस्तेमाल करके जो करते हैं उसको हम बोलते हैं सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर। इसमें कॉमर्स इन्वॉल्व नहीं होता, राइट। ये हमारे यहाँ इंडिया में भी ट्रेडिशनली सारे घर के लोग प्रैक्टिस करते थे। अब क्या हुआ है कि क्योंकि दूसरे एक्टिविटीज में शामिल हो गए तो अब ये कम हो गया है सबसिस्टेंस। तो इसमें प्रिमिटिव सबसिस्टेंस और इंटेंसिव सबसिस्टेंस है। प्रिमिटिव यानी सबसे पुराना, शुरुआती दौर का, और इंटेंसिव है जब अब आप इसको इंटेंसिवली यानी इसमें लेबर ज्यादा लगा के और टाइम लगा के, लैंड लगा के आप जब कर रहे हैं इंटेंस तरीके से। तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस जो है वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो आपने सुना होगा उसके अंदर आता है, जो developing country, under developed world में अभी आपको देखने को मिलेगा, अफ्रीका के कुछ एरिया में, South America, South East Asia में, राइट। तो आप देखिए यहाँ पे दिया गया है कमर्शियल लाइव स्टॉक रियरिंग वाला जो हमने पीछे देखा उसका मैप, और इसके बाद दिया गया है यहाँ पे जो एरियाज ऑफ प्रिमिटिव सबसिस्टेंस है। तो प्रिमिटिव एरियाज आप देखेंगे ना, ये सारे ट्रॉपिकल अफ्रीका, यू नो अमेरिका, इसके अलावा आपके कुछ north eastern region in India, south east Asia, यानी ये ट्रॉपिक्स में पाया जाने वाला मेन जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। अब शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा गया, यानी इसमें टेक्निक यूज होता है, लोग पेड़ को काट देते हैं, जमीन को खाली करके तैयार करके उस पर एग्रीकल्चर करते हैं, और जब उसकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है फिर दूसरे जगह शिफ्ट हो जाते हैं, इसीलिए इसका नाम है शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। अब इंडिया में इसके बड़े इंटरेस्टिंग नेम्स हैं और कई बार ये क्वेश्चन आता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो इसको मैंने एक जगह डाल दिया, ये देखिए पोडू, डाबी, कोमान, ब्रिंगा, ये सब उड़ीसा के नेम्स आप देखिए कहा जाता है, राइट। और कुमारी वेस्टर्न घाट्स में कहा जाता है, वात्रा साउथ ईस्ट राजस्थान में कहा जाता है, पेंडा, बेवार या दहिया, डिप्पा और कुमारी बस्तर डिस्ट्रिक्ट है वहां कहा जाता है, राइट। तो ये सब जो चीजें हैं एरियाज ऑफ मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तो ऐसे नेम्स हैं, कुछ लोकल नेम्स आप देखेंगे इसको कि ऐसे यूज किए जाते हैं। इसको स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी कहते हैं कि पेड़ों को स्लैश करो, बर्न करो और फिर फायर यूज करके प्रिपेयर करो लैंड को, और उसके बाद स्टिक और होस से उसको क्लियर किया जाता है, और फिर आप 3 से 5 साल खेती करते हैं, फिर दूसरे पैच पे मूव करते हैं। तो इससे क्या है, अगर ये अभी भी कंटिन्यू होगा तो फॉरेस्ट क्लियरेंस का इशू है, राइट। और हमारा फॉरेस्ट कवर अभी भी हम जितना चाहते हैं उतना तो हुआ नहीं है, तो ये प्रॉब्लम है एनवायरनमेंट को लेके, इसलिए इसको थोड़ा सा कहा जा रहा है कि इनको, इन लोगों को ऑल्टरनेटिव देने की जरूरत है, नहीं तो फिर ये यही प्रैक्टिस करते रहेंगे। तो इसको झूमिंग कहते हैं इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में देखेंगे। मिल्पा है सेंट्रल अमेरिका में, लदांग है इंडोनेशिया एंड मलेशिया में, राइट। तो ये जो नेम्स है सेंट्रल अमेरिका, मेक्सिको का मिल्पा, झूमिंग, लदांग, और ये ऊपर जो मैंने आपको नेम्स दिए हैं, इन नेम्स को थोड़ा ध्यान रखिएगा कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए अगर आप पढ़ रहे हैं तो। और इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर अगला है जो मानसून वाले रीजन्स में मिलेगा आपको, राइट। और यहाँ पे इसका मैप दिया गया है जो इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग का है। तो यहाँ देखिए जो काला कलर है वो है राइस डोमिनेटेड, और जो ग्रेश है वो है अदर क्रॉप वाला। तो इसलिए इसमें दो टाइप हो जाएगा, एक है जहां पे पैडी डोमिनेंस है, राइट, वेट एरिया जहां पे मानसून है, मानसून की बारिश है और खूब पानी होता है तो पैडी डोमिनेंस है, धान उगता है, चावल उगाते हैं लोग, लैंड होल्डिंग्स छोटे हैं, मशीनरी का इस्तेमाल ना के बराबर है, यू नो पुराने टूल्स का ही इस्तेमाल है। फार्म यार्ड जो होता है वहां पे आप लोकल गोबर के खाद और मैन्योर यूज करते हैं, और यील्ड पर यूनिट एरिया तो हाई है, लेकिन प्रोडक्टिविटी का अगर वैल्यू देखेंगे, क्योंकि पर लेबर कॉस्ट, तो यहाँ क्योंकि लेबर ज्यादा है तो उसका डिवीजन लेंगे तो कम हो जाएगा, तो पर लेबर जो प्रोडक्टिविटी है वो लो हो जाता है। अब दूसरा एरिया देखिए इसी में जहां पे मानसून की बारिश नहीं है, थोड़ा उससे दूर वाला एरिया, लेकिन तो वहां पे वीट, सोयाबीन, बार्ले, सोरगम, इसके जस्ट आसपास के एरिया जहां मानसून है लेकिन उतना प्रभावशाली नहीं है, तो China, Manchuria, North Korea, North Japan, ये है। इंडिया में वीट ग्रोइंग बेल्ट आप देखते हैं, वहां पे आपको देखने को मिलेगा कॉमनली। इंडो गैंजेटिक प्लेन में टुवर्ड्स पंजाब, हरियाणा पर देखेंगे, वेस्टर्न यूपी, मिलेट्स ग्रो किए जाते हैं यहाँ पे। मिलेट्स का ईयर था 2023, तो ये मिलेट्स का अभी बहुत प्रचलन है, लोग इसकी बात कर रहे हैं पूरे सोशल मीडिया में। और यूरोपियंस ने कॉलोनाइज करके हमें दिया प्लांटेशन एग्रीकल्चर।
अब प्लांटेशन एग्रीकल्चर में क्या हुआ, कॉलोनीज बनाए गए थे, लेबर तो इनके पास था ही और रिसोर्सेज थे, पावर था, तो इन्होंने लार्ज प्लांटेशन ट्रैक्ट्स बनाए हिल स्लोप्स के ऊपर। तो tea, coffee, cocoa, rubber, cotton, oil, palm, sugar cane, banana, pineapple, ये सब प्लांटेशन एग्रीकल्चर उन्होंने शुरू करवाए। इसमें क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, यानी आपको कैपिटल चाहिए, राइट, आपको पैसा चाहिए, मैनेजमेंट चाहिए, technical support, scientific method of cultivation, और सिंगल क्रॉप जो है इसका इंपॉर्टेंट है, एक ही क्रॉप लंबे एरिया में लगाया जाता है, एक तरह से मोनोक्रॉपिंग जिसको कहते हैं आप। और चीप लेबर है और गुड सिस्टम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, ये सब इसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, इसके बिना ये नहीं होता। ज्यादातर ऐसे देशों में इसीलिए होता है ये जहाँ पे ये सब फैसिलिटी अवेलेबल हो। और आप देखेंगे फ्रेंच जब कॉलोनी ने बनाया उन्होंने तो कोकोआ प्लांट किया है वेस्ट अफ्रीका में, ब्रिटिश ने क्या किया, टी गार्डन्स किया इंडिया में, श्रीलंका में, रबर प्लांटेशन किया मलेशिया में, शुगर केन और बनाना प्लांटेशन किया वेस्ट इंडीज में, राइट, जमैका जिसको आप देखेंगे वहां के आइलैंड्स पे। और स्पेनिश और अमेरिकन इन्वेस्ट किया कोकोनट प्लांटेशन में हेवीली, राइट, और शुगर केन प्लांटेशन में फिलीपींस में। बहुत सारे फार्मर्स जो है इंडियन ओरिजिन के लेके गए वहां पे। अभी भी फिलीपींस अगर आप देखेंगे वहां पे इंडियन ओरिजिन के बहुत लोग हैं, मॉरिशस में इंडियन ओरिजिन के बहुत लोग हैं, only because of these reasons. तो डच इन्होंने मोनोपोली किया शुगर केन प्लांटेशन इंडोनेशिया में, और कॉफी फजेंडाज जिसको लार्ज प्लांटेशन कहते हैं ब्राजील में, ये अभी भी यूरोपियंस मैनेज करते हैं बहुत हद तक। तो इसके लिए आप देखेंगे जो जो बड़े ट्रैक्ट्स हैं जहाँ पे फार्म्स हैं और इस तरह से किया जाता है, ये कॉमनली आपको दिखेगा हिल स्लोप में, राइट। अब एक्सटेंसिव कमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन देखिए, तो यहाँ पे ग्रेन कल्टीवेशन नाम आया तो यहाँ पे क्या होगा, ये ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे थोड़ी बारिश कम होती है, और प्रिंसिपल क्रॉप आप यहाँ पे देखेंगे वीट। तो आप यूएस में देखेंगे जो आपका मिड वेस्ट है यूएस का, वहां पे ये क्रॉप बॉल बोलते हैं, ग्रीन बॉल, तो कॉर्न, बार्ले, ओट्स, राई, राइट। और साइज ऑफ फार्म बड़े बड़े होते हैं, मशीन से किया जाता है प्लॉइंग, हार्वेस्टिंग, मैकेनाइज्ड फार्मिंग जिसको बोलते हैं, एक्सटेंसिव एग्रीकल्चर, राइट। तो ये जो चीजें हैं आपको वहां पे देखने को मिलेगा। तो आप देखिए यहाँ पे सेंट्रल पोर्शन है अमेरिका का, इधर यूरोप का स्टेपी वाला एरिया हो गया, साउथ अफ्रीका हो गया, कुछ एरिया यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अर्जेंटीना में और ऑस्ट्रेलिया में। तो ये सब प्लेसेस आपको मैप पे ही दिख रहा है आपको। तो यहाँ देखिए आप Eurasian steppes, Canadian American prairies, pampas of Argentina, velds of South Africa, Australia downs and Canterbury plains of New Zealand. ये जो ग्रासलैंड रीजन है इस पे यहाँ पे जनरली बड़े बड़े एरिया ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड है जिसको क्लियर करके इस पे एग्रीकल्चर ग्रीन किया जाता है। अब आता है मिक्स्ड फार्मिंग, नाम ही है मिक्स्ड, यानी यहाँ क्या किया जाएगा, आप यहाँ पे मिक्सिंग होगी दो चीजों की, यानी एनिमल हस्बेंड्री के साथ साथ कल्टीवेशन को बैलेंस किया जाएगा। तो यहाँ नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप में, ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका में, फिर यूरेशिया के कुछ एरियाज में, टेम्परेट लैटिट्यूड वाले एरिया में आपको देखने को मिलेगा। तो क्रॉप में आप देखेंगे wheat, barley, oats, rye, maize, fodder, root crops, और उसके साथ साथ एनिमल्स का रियरिंग भी होता है यहाँ पे। तो इसमें भी बहुत खर्चा है, कैपिटल इंटेंसिव है। तो ज्यादातर देखेंगे थोड़े से जो वेल टू do Nations हैं वहाँ ये बड़ा कॉमन है। और इसमें केमिकल फर्टिलाइजर का इस्तेमाल है, मेन्योर्स का इस्तेमाल बहुत कम है। अब ग्रीन मेन्योर आ गया है तो उसका इस्तेमाल कर रहे हैं लोग, और इसमें स्किल्ड फार्मर्स की जरूरत है। अब आता है डेयरी पे।
तो डेयरी सुनते ही आपको इंडिया में याद होगा हमारा revolution, white white revolution Amul का। तो ऐसे ही डेयरी फार्मिंग में आप देखिए animal shed, storage facility, fodder, feeding, milking, you know machines, इन सब की जरूरत है। तो इसके लिए डेयरी में पहला जो है वो कॉस्ट लगता है अगर आप डेयरी एस्टैब्लिशमेंट करेंगे तो। Cattle breeding, health care, veterinary services establish करना होता है। तो आप देखेंगे डेयरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये सारी चीज़ें। तो इसमें लेबर भी लगता है और इंपॉर्टेंट ये है कि ये पर्टिकुलर तरीके से जैसे क्रॉप है उसका फॉडर आता है तो उस समय किस सीजन चल रहा है उसके हिसाब से उनको क्या खिलाया जाएगा, इन सब के लिए साइंटिफिक स्टडी की जरूरत है, राइट। तो मैनेजरियल स्किल चाहिए। तो ये सब generally urban centres, industrial centre के आसपास के एरिया में होता है क्योंकि पेरिशेबल है ना। अगर आप मिल्क सप्लाई करेंगे तो टाउन में करेंगे, तो मिल्क एंड डेयरी प्रोडक्ट्स हमेशा नियर द सिटी होगा, सिटी के अंदर नहीं होगा, जस्ट आउटसाइड। तो यहाँ पे रेफ्रिजरेशन, पैस्चराइजेशन, प्रिजर्वेशन प्रोसेसेस आ गए हैं, तो अब थोड़े से डिस्टेंस में भी लोग करते हैं क्योंकि स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो कनाडा में आप देखेंगे, यूरोप में, नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप में and you know southern eastern Australia और न्यूजीलैंड में, तस्मानिया में ये सबसे कॉमन है। आज ये मेडिटेरेनियन एग्रीकल्चर पे नाम ही है मेडिटेरेनियन, यानी मेडिटेरेनियन रीजन में तो है ही। उसके अलावा मेडिटेरेनियन क्लाइमेट जो है जहाँ विंटर रेनफॉल होता है, तो क्लाइमेट अगर आप देखेंगे विंटर रेनफॉल वाला मॉडरेट क्लाइमेट, तो कहीं कहीं पे जहाँ पे दुनिया में ये है वहाँ आपको ये कॉमनली देखने को मिलेगा। तो डेयरी फार्मिंग का तो ये मैप दे दिया गया है। अब आप देखिए ये जो मेडिटेरेनियन एग्रीकल्चर है तो North Africa, Tunisia, Atlantic coast, southern California वाला एरिया, चिली, कुछ एरियाज ऑस्ट्रेलिया में, सिट्रस फ्रूट वाला जितना भी एरिया है अपार्ट फ्रॉम मेडिटेरेनियन, तो इसको विटीकल्चर कहते हैं, ग्रेप कल्टिवेशन। तो मेडिटेरेनियन के आसपास आप देखेंगे ग्रेप्स जो है वो बहुत होता है और ग्रेप्स को ड्राई करते हैं रेजन्स एंड करंट्स बनाने के लिए, ऑलिव्स हैं, फिग्स हैं, वाइन इंडस्ट्री बहुत फेमस है यहाँ पे, राइट। तो यूरोप और नॉर्थ अमेरिकन मार्केट्स में आप देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट है ये fruits, vegetables and you know ये सब ग्रो किए जाते हैं। अब आता है लास्ट के दो तीन कैटेगरी जिसमें मार्केट गार्डनिंग एंड हॉर्टिकल्चर है। अब देखिए मार्केट गार्डनिंग एंड हॉर्टिकल्चर का क्या मतलब, ऐसे वैल्यूएबल क्रॉप्स उगाए जाते हैं जो मार्केट ओरिएंटेड है, जहां पैसा जनरेट किया जाए, जैसे कुछ specific fruits, flowers, vegetables urban market के लिए, राइट। तो ये सब चीजें आप देखेंगे और इसका ट्रांसपोर्ट के साथ लिंकेज होता है, तो एफिशिएंसी चाहिए ट्रांसपोर्ट में। इसमें irrigation facility, high yielding variety of seeds, fertilizers, right, green houses बना के जो लोग करते हैं कोल्डर रीजन्स में। तो यहाँ पे आप वेस्ट यूरोप में, नॉर्थ ईस्ट यूएस में, मेडिटेरेनियन रीजन्स में, जैसे ट्यूलिप फ्लावर इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है कितना ज्यादा नीदरलैंड से, तो देखेंगे। और इसी में ट्रक फार्मिंग भी होता है, ट्रक्स के ऊपर लोग सब्जी उगाते हैं, आपने अगर देखा नहीं तो आप गूगल इमेजेस में देखिएगा। तो यहाँ वेजिटेबल्स के लिए, और ट्रक इसलिए क्योंकि यहाँ पे ट्रक पे उगाते हैं या ट्रांसपोर्ट करते हैं ट्रक के थ्रू, और एक ट्रक ओवरनाइट जितनी दूरी जा सकता है, तो आप सोचिए कि शाम को लेके गए और सुबह आपको सप्लाई करना है, तो ट्रकर्स का इसमें बहुत इंपॉर्टेंस है। और काफी बार अब देखा गया है कि you know truck के पीछे भी अगर जमीन नहीं है तो वहां पे आप you know सब्जी उगा के उसके साथ ट्रांसपोर्टेशन चल रही है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा है, ओवरनाइट कवरेज वाला कॉन्सेप्ट है। और वेस्टर्न यूरोप में, नॉर्थ अमेरिका में कुछ एरियाज में आपको ये देखने को मिलता है।
अब यहाँ पे डिजीज के लिए सुपरविजन चाहिए खास करके, और उसके अलावा सर्विसेज चाहिए प्रॉपर आपका, राइट। तो ये सब चीज़ें जो है यहाँ पे ध्यान से आपको देखना पड़ेगा कि कैसे हो रहा है पोल्ट्री फार्मिंग, कैसे हो रहा है कैटल रियरिंग, कैसे हो रहा है, ये सब यहाँ दिया गया है साइंटिफिक टेक्निक्स के लिए। तो क्योंकि वेस्ट में जहाँ पैसा है वहाँ पे फिर क्या है, डेवलपमेंट के लिए साइंस का, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल उस तरीके से है, इसीलिए ब्रीड सिलेक्शन, साइंटिफिक ब्रीडिंग की बात यहाँ पे है, राइट। अब यहाँ पे आइए कोऑपरेटिव फार्मिंग पे। तो कोऑपरेटिव फार्मिंग में नाम ही है कॉपरेशन, यानी लोग अपने मन से क्या करते हैं, कॉपरेट करने के लिए, वॉलंटरीली you know ज्यादा प्रॉफिटेबल फार्मिंग करने के लिए इकट्ठा होते हैं। तो कोऑपरेटिव स्टैब्लिश होता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी स्टैब्लिश होता है। अमूल हमारा जो इनिशिएटिव था वो इसीलिए था, राइट। ऑपरेशन फ्लड जो हुआ तो आप देखेंगे वर्गीज क्यूरियन का नाम आता है उसमें। लेकिन ये वेस्ट में देखिए, Denmark, Netherland, Belgium, Sweden, Italy, इन सारे कंट्रीज में आपको देखने को मिलेगा, बहुत सक्सेसफुली रन होता है डेनमार्क में तो खास करके। और इन सारे कंट्रीज में आप देखेंगे कोऑपरेटिव फार्मिंग इतना स्ट्रांग है कि वो सबसे बड़ा you know controller है इकोनॉमी का, राइट। जबकि है ये प्राइमरी एक्टिविटी, इंडस्ट्री आप सोचिए कि मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, लेकिन इतना बड़ा कॉन्ट्रीब्यूटर है, उनका इकोनॉमी चलता है उससे, राइट। ऐसे ही आप स्विस चॉकलेट की बात करते हैं, राइट। तो ये सारी चीजें देखेंगे कि स्विट्जरलैंड में जो गाय के ब्रीड हैं, जहां मिल्क प्रोडक्शन है, डेयरी बड़ा इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है उनका। तो कलेक्टिव फार्मिंग में देखिए यहाँ पे कहा गया है सोशल ओनरशिप को आप you know importance देते हैं और कलेक्ट करते हैं, collective behaviour, collective labour, right, collective production. ये सोवियत यूनियन का then है आपको, इसको कोलखोज कहते हैं यहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया और कहते थे इसको पहले। और यहाँ एग्रीकल्चर बूस्ट सेल्फ सफिशिएंसी के लिए किया गया। यहाँ पे लोग अपने लैंड को पूल करते हैं, इकट्ठा करके लैंड, लाइव स्टॉक, लेबर। तो इसमें क्या है, रिसोर्स का थोड़ा सा बचत भी होता है और इकट्ठा होकर काम करते हैं, यूनिटी वाला एक पार्ट आ जाता है। फिर है माइनिंग एक्टिविटीज। अब हमारा हिस्ट्री बताता है कि हमने copper age, bronze age, iron age सब देखा, टूल्स बनाए, यूटेंसिल्स बनाए, वेपन्स बनाए। और ग्रेजुअली आप देखिए कि माइनिंग इतना इंपॉर्टेंट है आज के दिन में कि माइनिंग एरियाज के लिए लड़ाई हो रही है कि you know Antarctic में या आर्कटिक ओशन में बहुत सारी आप देखेंगे एरियाज में। तो इसमें सबसे पहला तो फिजिकल फैक्टर है, size, grade, mode of occurrence, deposits कहाँ कहाँ है, एक तो ये है। और दूसरा है इकोनॉमिक फैक्टर्स, जैसे demand for mineral, technology available, उसके अलावा कैपिटल और लेबर एंड ट्रांसपोर्ट कॉस्ट। तो इन ये सब फैक्टर जो है थोड़ा सा हो जाता है माइनिंग एक्टिविटी के लिए कि कहाँ पे माइनिंग कैसी होगी। अब जैसे ओपन कास्ट माइनिंग है, ये एक मेथड है, और दूसरा जो है वो अंडरग्राउंड वाला है। तो ओपन कास्ट यानी सरफेस पे है जो माइनिंग, वो तो आराम से निकल जाता है, बट अंडरग्राउंड के लिए शाफ्ट्स बनाए जाते हैं। आप देखिए यहाँ पे इमेज में दिया गया है, तो यहाँ ओपन वाला माइनिंग ये है और शाफ्ट बना के यहाँ से जो मिनरल निकाला जाता है ये चीज है। तो वर्टिकल शाफ्ट बना के, और इसमें कई बार प्रॉब्लम होता है कि poisonous gases, fire, flood, right. अभी रिसेंटली एक मूवी आई थी, अगर आपने देखा हो तो, रानीगंज के ऊपर, जहाँ पे इसको थोड़ा सा दिखाया गया था कि you know mining areas के एक्सीडेंट्स कैसे होते हैं और कैसे आपको इसके लिए काम करना जरूरी है। तो लार्ज लेबर फोर्स और you know जिसको हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग चाहिए, उसके लिए आप देखेंगे कुछ डेवलपिंग कंट्रीज में इन एक्टिविटीज अभी भी चल रही हैं, और several countries Africa, South America, जहां खूब सारा मिनरल है, वहां पे माइनिंग एक्टिविटीज बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है, खास करके उनका कॉन्ट्रीब्यूशन टू नेशनल डेवलपमेंट। लेकिन साथ ही साथ कुछ मल्टीनेशनल कंपनीज इंट्रूड करती हैं और बहुत पुअर कंट्रीज जैसे कि घाना है, नाइजीरिया है, ऐसे कंट्रीज में जाके वो अपने जाल फैलाती हैं और कंट्री के रिसोर्सेज को ड्रेन करती हैं अपने एक पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्चुअल सिस्टम के थ्रू। तो ये भी न्यूज़ में आपने देखा हो या सुना हो। तो ये सारी बातें हैं जो रिलेटेड है primary activities से। एंड आई होप कि आपका एक क्विक रिवीजन के लिए वीडियो आपको काम आए। आप प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करिए और मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। और अगर आप खुश हैं हमारे चैनल के इस वीडियो के सीरीज से तो प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, हमें ज्वाइन ज़रूर करिए, become a member of this channel so that we also get some support from you. Thank you so much.